मुकुल सांगमा पर पड़त्यक दविकोरी से नेशनल पीपुल्स पार्टीर बिधायोक जेम्स सांगमाई मुकुल सांगमा पर जो एलिगेशन लगा है ये एक न्यूस पेपर रिपोर्ट के आधार पर हमने आज उन पर एक आरोप लगाया है ये न्यूस पेपर रिपोर्ट इस महीने के जन्वरी के महीने में दस तारीक को न्यूस प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रोनिक मीडिया में एक हाले में निकला था ये न्यूस न्यूस पेपर रिपोर्ट जो निकला है ये एक लेटर है एंविसीबी के पोलिटिकल से क्रिटरी मिस्टar आजाजू महरक जिसमें अजाजू मारा पॉलिटिकल सेकेटरी ने बिलकुल ही एक पश्ट रूप में कहा है कि डॉक्टर मुकूल संग्मा जो अभी मेगाले के मुखमंत्री है उनके एन वी सी बी के साथ बहुत ही पुराने संभन्ध है और उनके इशारों पे ही गारू हिल्स में जो मेगाले असेम्बली के विधायक है उनको धमकी दिया गया है ताकि विधायक उनके पक्ष में सपोर्ट दे उनिके इंस्ट्रक्शन्स पे एन वी सी बी ने गारू हिल्स अटॉनमस डिस्रिक काउंसिल के MVC's को किडनाप किया है और बहुत सारे ऐसी चीज़े हैं उनलाफुल चीज़े हैं जो MVCB ने उनके इशारों पे किया है हम आज मुख मंतरी डॉक्टर मुकूल संगमा का इस्तीफा मांग रहे हैं क्योंकि हमारे सोच से जो हेड ऑफ गवर्मेंट है अगर वो ही मिलिटिंस के साथ इस तरीके से अनलाफुल तरीके से अगर इन्वाल्वड है तो आज मेगालय स्टेट के जो नागरिक है उनकी रक्षा कौन करेगा उनके भलाई के बारे में आज कौन सोचेगा इसलिए आज इमीजेटली हम लोग मुकुल सांगमा का रेजिगनेशन मांग रहे हैं हम लोग ये डिमांड कर रहे हैं कि NIA या CBI के तरफ से इस मामले में जाच हो और इस जाच को एक इंडिपेंडन तरीके से अगर हम करना चाहें तो मुकुल सांगमा को अपने पद से स्तीफा देना पड़ेगा के लिए पहले मुकुल सांगमा जदी मुखा मुंती होई ठाके तेनते मेखानोयर गनादन तर प्रती भावुक्या ही पबली अभी जुक्कोडी नविन राजनीती बीजने कोई मिलिटन्स के थुरू ऐसे धमकाय धराने में उन किसी भी तरह से नहीं हिचके चाते तो आप सोचिए वो एक वोटर है उनके साब कैसा बरताफ करेंगे इसमें कोई दोराएं नहीं है कि बिलकुल की मुकुल सांगमा अगर चीफ मिनिस्टर रहे तो इस आगे चुनाव में आगामी चुनाव में ऐसा ही होने वाला है लेकिन ये बात यहां नहीं रुकता आज ये बात है हम लोग जो कहना चाहते हैं कि ये डिमोकरिसी के लिए बहुती एक बहुती डेंजरस चीज है वीडियो दाने लिए सुसंत और अस्वेटर अमोटिप को गोई सेंटिनेल नियूज को आते